अब हम बना रहे हैं एक पेपर तेल जरादाल के वो बाइल करना है तब तक आप इधर एकस बाइल करके रखना है यह बाइल होने के लिए 15 मिनिट लगेगा कि मैं एक हंडे में दो कर रहा हूं इसलिए कि दम पोडर मिक्स कर रहे हैं पोडर अच्छी से इसे लगने के लिए कि अधर देखो यह मिक्सर आपके ब्लाक पेपर पोडर सॉल्ट अंड चिल्ली पोडर का है अब देखिए इसमें आइल में एक डालने से सॉंडार आए ना तब समझाएगा कि ओईल गरम हो चुका है कि अधू है कि अधू है वाउगा कर देखो हम अच्छे तरीके से अपले किया करें तो यह अच्छा तरीके सा बनेगा यह मिश्रम मिलाने के लिए आप ब्लाक पेपर पॉडर चिल्ली पॉडर यूज करने चाहिए इदर देखो हमारा वेजल चोटा है इसलिए मैं थोड़ी सी हंडे दाल के बना रहा हूं अब देख लेकर कर लिजिए लेकिन अब निक्षे मिलाने थाइम में ब्लाक चिल्ली पॉडर पॉडर चिल्ली पॉडर अंदन सौल्ट मिलाने थाइम में देख लेके बना लिए क्योंकि वो स्पैसी रहेगा आप नहीं खा सकती आफ्टर फई मिनिट्स इट विल टान इंटू लाइक दिस कला पांच मिनिट के बाद हंड़े के एक पफ्रे इस बनेगा हंडे दानने के बाद में इस पर एक लेट रख दो क्यूंकि आइल बन होगा और वो आपके हाथों पेपरों पे एक एक ड्रॉप पड़े तो बन होगा आप फिर तकलिफ पड़ेंगे आफ्टर वन मिनिट और 30 सेकंड अब एक खोल के प्लेट निकाल के एक को करने चाहिए देखो इसा टन करना चाहिए इसा टन करने के बाद वो आईल मैं इधर थोड़ा सीज दाला हूं अब ज्यादा दालेए देन इट विल कम फर यू अजे ग्रेवी टैप अंडे देखिए इसा कलारानी चाहिए अंदेन आफ्टर टनें इंग इट आप इस पर प्लेट मुच्छ दालो 30 सेकेंड्स के बार फिर ओप्लेट को निकाल कर आप एक्स को टन करने आंडे को फिर फल्टाना चाहिए कुल्टा परल्टा करना है क्यूंकि वो मसला हम एड किया ना वो ब्लैक पपर पोडर चिल्ली पोडर और सॉल्ट का वो इसे अब बहुत तरी अच्छे तरीके से अप खाने के लिए भी क्रंची होगी मैं इदर चाकु यूज करना आपको ग्रिप नहीं मिलेगा चाकु यूज से करने से अब बेतर एक स्पून लेजिए टुटन इस एक्स हंडे को उल्टा फल्टा करने के लिए स्पून यूज करें हंड टन करने के बाद उसे फिर से मुझ डालो बॉल्ल एक्स बनाने के लिए 15 मिनिट्स टाइम लगेगा 15 मिनिट्स क्यूँ बोले तो हंड अच्छे तरह के से बनेगा इसां अब 15 मिनिट्स के अंदर निकाल दिये तो हंड अंदर का हल्दी का सुवना कच्छा राएगा अंदेन टेस्ट अल्चो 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 अच्छी तरह केसे अब टेस्ट कर सकती हो अंदे को भी अच्छी तरह केसे अप्ले होगा अग दिस्वे हल्दी कलर अवरेक ब्रौन कलर आयाना ऐसा हाया तो हंडा बिलकुल पक गया वोलके अब दिन you can serve to the lovely ones thank you झाल झाल झाल